हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to another class. और आज हम लोग करने वाले हैं Ray optics में प्रिज्म की शुरुआत, ठीक है? तो how are you all doing? एक बार मुझे चैट बॉक्स में जरा अपनी एनर्जी दिखा दीजिए, and if you are there तो अपनी प्रेजेंस थोड़ी फील करवाइए चैट बॉक्स के अंदर, है ना? Yes yes yes, I can see, I can see that you people are there. Sir कहाँ है? सर यहाँ है, डोंट वरी, सर यहीं पे है, कहीं नहीं गए, है ना? तो बच्चों सबसे पहले तो आपको अपनी स्क्रीन पे अभी क्या दिखाई दे रहा है? Unacademy NEET Toppers, राइट? और इसमें एक सितारा दिखाई दे रहा है, वो सितारे आप हैं। तो फटाफट सब्सक्राइब करिए, आपका चैनल है, बेल आइकन भी दबाइए बच्चों, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिए इस अमेजिंग टीम के लिए जो आपके लिए दिन और रात मेहनत कर रही है। कुछ कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सरप्राइजेस मुझे आपको देने हैं, क्योंकि बेटा रिवीजन है ना, रिवीजन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, और उस रिवीजन के लिए जो हमने प्लान किया है आपके लिए, जो वीकेंड्स को बहुत तरीके से प्लान किया है, वो प्लान मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर के बाद, डोंट वरी अबाउट इट। तो चलिए सबसे पहले तो कुछ इन्फॉर्मेशन दे देते हैं आपको। सबसे पहले तो बेटा जल्दी से एक बार दिल बनाओ चैट बॉक्स के अंदर, if you can see me, if you can hear me. Board कहाँ है? बोर्ड मेरे पीछे है, बट थोड़ी वायरिंग का इशू है आज, मैंने बोला थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी का काम चल रहा था, so that's why today I am not taking the class from the board, but कल से क्लासेस बोर्ड पे ही होने वाली हैं, don't worry about it, right? Ayush मुझसे पूछ रहा है एम आई लाइव? लो, मतलब अब चेंज हो गया क्वेश्चन, है ना? आर यू लाइव से क्वेश्चन चेंज हो चुका है, एम आई लाइव पे लोग आ चुके हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। <laughs> चलिए चलिए तो स्टार्ट करते हैं ना। हाय अभिलिप्सा, जीजी सर का बच्चा, Sachin, queen, science life, Mamta, GG sir की टॉपर, क्या बात है, बहुत बढ़िया। Diksha, Chanchal, Shalu, science, science life, okay, Ayush, Vaishnavi, Swapnil, Mayuri, क्या बात है, क्या बात है, great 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 to see everyone. और बच्चों फटाफट एक बार ना ये वीडियो शेयर कर दो, ठीक है? जितने भी आपके ग्रुप्स हैं, जहां भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो, टेलीग्राम ग्रुप हो, एक बार जल्दी से शेयर करो ताकि बच्चों का ये टॉपिक मिस ना हो जाए। एपरेंट डेप्थ भी आज होने वाला है, ठीक है? चलिए स्टार्ट करते हैं, let's get going. Telegram channel है हमारा T dot M E slash Unacademy NEET toppers. यहाँ पे आपको चैनल में आ, मतलब जो भी वीडियो है उसके पहले एक वीडियो मैसेज आ जाता है अपने टीचर्स की तरफ से, आप वहाँ पे थोड़ा बहुत इंटरेक्शन भी कर सकते हैं, पोल्स के थ्रू आप बता सकते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस हम आपसे पूछते रहते हैं, आपके सजेशंस लेते रहते हैं। तो डेफिनेटली है ना, जैसे राइट टू वोट होता है ना, वैसे आपका राइट है कि हमें क्या चाहिए वो बताने का। तो that is why you should be there in this Telegram group as well बच्चों। साथ ही साथ हम आपको यूट्यूब पे तो पढ़ाते ही हैं, लेकिन कई बच्चों को बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस और बहुत सारी परेशानियां झेलनी पड़ती हैं, एक प्रॉपर स्केड्यूल नहीं मिल पाता है, डाउट्स क्लियर नहीं हो पाते हैं। अगर आपके साथ भी ये चीज़ें हो रही हैं, आप है ना लीडर बोर्ड नहीं देख पा रहे, पोल्स नहीं कर पा रहे हो, तो फील की थोड़ी कमी रह जाती है। If you want to overcome that then definitely बेटा अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन है आपके लिए। वन ईयर का सब्सक्रिप्शन जो है बच्चों thirty four thousand six fifty rupees में आता है। टू ईयर्स का सब्सक्रिप्शन आपको फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का आता है। जो भी बच्चा ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए खुद को तैयार कर रहा है, definitely he should go for fifty thousand four hundred rupees वाला, यानी कि टू ईयर का सब्सक्रिप्शन, क्योंकि यहाँ पे आपको सेवेंटी फाइव परसेंट की बचत मिल जाती है, राइट, टू ईयर्स के लिए जाने पे। लेकिन जो बच्चे अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में देने वाले हैं, उनको पता है कि बस एक ही बार देना है मुझे, बस छह महीने बचे हैं, तो आप ये सिक्स मंथ्स वाला सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो बच्चों। Twenty five thousand two hundred rupees का है। और जैसा कि यहाँ पे बच्चे बता रहे हैं, Abhijeet, Sneha, Harshita, thank you everyone, thank you Sachin, code बता रहे हैं बच्चे जी जी लाइव आपको लगाना है बच्चों, ये, बच्चों यस, तो जी जी सर से लव आप ऑलरेडी करते हैं, लाइव भी कर दीजिए और मैक्सिमम डिस्काउंट ले जाइए, राइट एवरीवन। तो yes, one year, two year, six months, all these options are there for you, आप कोई सा भी ले सकते हैं। एक और चीज मैं बता दूं, यहाँ पे आपको live classes, best educators, polls, leader boards, test, analysis और साथ ही साथ डाउट क्लियरिंग सेशन सब मिलता है। लेकिन अगर आपको पर्सनल अटेंशन चाहिए, पर्सनल अटेंशन या फिर पर्सनल हेल्प चाहिए, तो आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर बेटा वो भी मिल जाएगा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक पर्सनल कोच मिल जाते हैं बच्चों, जो आपको स्टडी प्लानर्स देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे ये प्लान नहीं कर पाते कि कैसे पढ़ना है, Physics कब पढ़ें, Chemistry कब पढ़ें, बायो कब पढ़ें, कैसे प्लान करें चीज़ों को, नहीं पता है आपको। तो उसके लिए बच्चों आपको एक पर्सनल कोच की जरूरत पड़ती है, जो आपको आइकॉनिक के अंदर मिल जाते हैं। अब ऑब्वियसली आपको पर्सनल कोच मिल रहे हैं तो प्राइसेस थोड़े से ज़्यादा है यहाँ पे, वन ईयर fifty eight thousand five hundred, two year ninety thousand. लेकिन यहाँ पे भी सिक्स मंथ्स का ऑप्शन है, ये अच्छी बात है आपके लिए। एंड अप्रॉक्सीमेटली मेरे ख्याल से थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में आपको सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है आफ्टर डिस्काउंट। और डिस्काउंट लेने के लिए कोड कौन सा लगाना है, G G live is the code that you are going to use बच्चों, ठीक है। एक बहुत बड़ा सरप्राइज मैं आपको थोड़ी देर में देने वाला हूं इस सेशन में, तो एंड तक बने रहना। आपके वन शॉट रिवीजन के लिए बहुत जबरदस्त प्लान लेके आया हूं बच्चों, that I will tell you in some time, ठीक है। चलिए सबसे पहले आगे बढ़ते हैं, क्विक रिकैप। एक क्विक रिकैप कर लें कल की क्लास का। बताओ कल क्या क्या पढ़ा था हमने, कल क्या क्या पढ़ा था हमने? कल हमने बेटा Refraction को इंट्रोड्यूस करा था, है ना। उससे पहले तो चलो इमेज फॉर्मेशन के केसेस देखे थे, वो अलग बात है, वो आपको होमवर्क दे दिया था, आप कर सकते हो। फिर हमने बच्चों Refraction की शुरुआत करी थी और Refraction में आपको पढ़ाया गया था कि मान लीजिए यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। अगर एक लाइट यहाँ से इंसिडेंट होती है नॉर्मल से लेट से थीटा वन एंगल बनाते हुए, तो वो बाद में थीटा टू एंगल बनाते हुए दूसरे मीडियम में निकल जाती है। और जो रिलेशन होता है थीटा वन थीटा टू के बीच में, वो हमें स्नेल्स अंकल ने दिया, स्नेल्स लॉ के फॉर्म में। उसको लिखा जाता है mu one sine theta one is equal to mu two sine theta two. सही है बेटा? यस, रिवीजन हो रहा है, बढ़िया रिवीजन चल रहा है। यस, रेयरर डेंसर सब कुछ लॉजिक हमारा हो चुका था, है ना। तो जितना डेंसर मीडियम होगा उतना ज्यादा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है।
वाटर के लिए हम लोग जनरली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.33 लेते हैं और ग्लास के लिए जनरली 1.5 लेते हैं। कई बार रूट टू भी लिया जा सकता है ग्लास के लिए, गिवन होगा एग्जाम में, पेपर के अंदर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर सर ने आपको एक बढ़िया सा कंसेप्ट सिखाया था बेटा क्रिटिकल एंगल का, और वो भी ऐसे वैसे नहीं, पूरे एनिमेशन के साथ पढ़ाया था क्रिटिकल एंगल, है ना। क्रिटिकल एंगल एक ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंस है जहां पे एंगल ऑफ Refraction 90 डिग्री हो जाता है। तो ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंस जब एंगल ऑफ Refraction कितना हो जाता है बच्चों, 90 डिग्री हो जाता है, ऐसे एंगल को हम लोग बच्चों क्रिटिकल एंगल कहते हैं। और क्रिटिकल एंगल को हम सी से डिनोट करेंगे। साइन सी का फॉर्मूला होता है बेटा mu R divided by mu D, जहां पे म्यू आर क्या है, रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और म्यू डी क्या है, डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक है, बढ़िया रिवीजन हो गया। अरे कोई परेशानी तो नहीं है बेटा, कोई परेशानी है तो बता दो, कोई परेशानी तो नहीं है ना इसमें आपको, है ना बच्चों? क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। शॉर्ट नोट्स इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। अच्छा मैं तुम्हें एक चीज बताता हूं, ठीक है, तुमने कम्युनिटी पेज चेकआउट किया क्या इस चैनल का, Unacademy NEET Toppers का? कम्युनिटी चेक करो, ठीक है बेटा। कम्युनिटी पोस्ट में एक स्पेशल क्लास का स्केड्यूल बना है आपके गौरवाचार्य का, देखो आप जाके, स्पेशल क्लास का पूरा स्केड्यूल है। उसमें आप अगर देखेंगे मंडे को, इस मंडे को 11:30 को एक क्लास है, how to make short notes, special class के अंदर है बेटा, फ्री है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। How to make short notes पढ़ा रहा हूं मैं वहां पे, और वहां पे आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का शॉर्ट नोट्स भी दिया जा रहा है उसी सेशन के अंदर। एक बार चेक तो करो कम्युनिटी, तुम्हें मजा आ जाएगा। मतलब ये सारी फ्री होती हैं स्पेशल क्लासेस, और मैंने पूरे मंथ के लिए स्केड्यूल कर दी हैं। एक नया यहाँ पे सीरीज कह लो आप, मिशन 160 प्लस चला रहा हूं मैं, ठीक है। तो जो बच्चे 160 प्लस चाहते हैं उनका हर एक टॉपिक बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। आप एक बार कम्युनिटी पोस्ट चेक करना, नीचे जाना थोड़ा, 7-8 घंटे पहले वो पोस्ट डला था, चेक इट आउट बेटा। वहां पे मिशन 160 प्लस में बहुत सारे डिफिकल्ट डिफिकल्ट टॉपिक्स को मैं सॉल्व, नहीं डिफिकल्ट वर्ड यूज नहीं करना है हमें, है ना, डिफिकल्ट वर्ड नहीं यूज करना है, इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को हम वहां पे सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो पूरा स्पेशल क्लास में सब कुछ स्केड्यूल है बेटा, डोंट वरी, है ना, you will go there, you will find everything, ठीक है। चलिए कंटिन्यू करते हैं। और वन शॉट की सीरीज भी आ रही है, नीट वाया एनसीईआरटी, ट्रेलर आपने देख रखा है। मैं बहुत जल्दी अभी इसी सेशन के बीच में आपको बताऊंगा कब आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, कहां पे आ रहा है, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट। चलिए कंटिन्यू करते हैं बेटा। अच्छा, इसके बाद मैंने आपको TIR पढ़ाया था, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पढ़ाया था कि इसी से आपका पूरा डेटा ट्रांसफर होता है ना इंटरनेट का। तो बताइए ये कब होता है, इसके लिए कंडीशन क्या है? एक कंडीशन होती है कि भाई डेंसर से रेयरर जानी चाहिए लाइट, है ना, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम। और दूसरी कंडीशन होती है एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा होना चाहिए क्रिटिकल एंगल से। When angle of incidence is greater than critical angle then TIR will happen. But हाँ, डेंसर से रेयरर भी होनी चाहिए लाइट को, ठीक है बेटा। चलिए बहुत बढ़िया क्विक रिवीजन दे दिया सर ने आपको। अब हम आगे बढ़ते हैं और एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं, एपेरेंट डेप्थ की, ठीक है। देखो आप जूस पीने जाते होगे कभी कभी बाहर, है ना, दुकानों में, तो कई बार आप जाओगे, मान लो कौन सी दुकान का एग्जाम्पल ले लूँ मैं, हाँ वो शुगर केन वाली जो दुकान होती है, है ना, जहाँ पे गन्ने का जूस मिलता है, ठीक है। कितने लोगों के मुंह पे पानी आ रहा है? मेरे तो आ रहा है, गन्ने का जूस मुझे बहुत पसंद है, ठीक है, खैर हेल्थ के लिए भी अच्छा है बाय the way. तो वहां पे कई बार आप देखेंगे कि वो लोग ना एक ग्लास के अंदर एक लेमन रखते हैं, देखना आप, है ना, वो उन छोटी छोटी दुकानों में ग्लास के अंदर एक लेमन रखते हैं, और आप कई बार देखोगे कि लेमन थोड़ा ऊपर दिखाई देता है आपको, वो ग्लास की सरफेस पे नहीं दिखाई देता। हालांकि जब उसको रखा गया है ना तो एक्चुअली तो वो सरफेस पे रखा गया है यहाँ पे, बट वो थोड़ा सा ऊपर दिखाई देता है, देखा है कभी, है ना। ये क्यों होता है भाई साहब, ऐसा कैसे हो जाता है सर, ये समझाना जरा। तो बेटा देखना बहुत जबरदस्त कंसेप्ट है, ठीक है, ध्यान से समझना, इसी को हम लोग एपरेंट डेप्थ कहते हैं। देखिएगा बच्चों, जादू देखिए, जादू, आपके गौरवाचार्य आपको एक जादू दिखा रहे हैं। देखो यहाँ पे मान लो हमने लेमन को रखा, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है बेटा, ऑब्जेक्ट है, क्या है बोलो, ऑब्जेक्ट है। और यहाँ पे आज ब्लू है पानी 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 पानी, है ना, यहाँ पे हमने ब्लू पानी बना दिया, देखो, आ हा हा, बहुत बढ़िया सर, ब्लू पानी बना दिया सर ने। बेटा refractive index of water is greater, इसको मैं म्यू वन कह रहा हूं। और बाहर क्या है, वाटर के बाहर क्या है, आप हवा में ही खड़े रहते हो, है ना, ऐसा थोड़ी अपने साथ कोई मीडियम लेके चलते हो वहां खड़े हो जाते हो। ये म्यू टू जो है जनरली एयर होता है, तो यहां पे अपन एयर कह रहे हैं। और यहां से आप अपनी प्यारी प्यारी आंखों से, है ना, प्यारी प्यारी आंखों से इस लेमन को देखना चाहते हो, ठीक है। अब देखना क्या क्या होगा, ठीक है बेटा, देखना क्या क्या होगा। लाइट रेज है ना, बड़े चौड़ के साथ निकलेंगी यहां से, देखना ये लाइट रेज यहां से निकलती हैं, इधर सरफेस पे जाती हैं, और सरफेस पे जाते ही उनको क्या पता चलता है, पता है, उनको पता चलता है कि they are moving from denser to rarer medium, वो वाटर से एयर की तरफ जा रही है, डेंसर से रेयरर। तो उनको पता है कि जब डेंसर से रेयरर जाते हैं ना तो अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होना पड़ता है, तो ये बेंड हो जाती है चुपचाप यहां से अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ऐसे कुछ, ठीक है बेटा। और यहां पे भी ऐसा ही होगा, मान लो एक लाइट रे इधर गई है ना, और यहां से वही हुआ, ये नॉर्मल है, अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड हो गई, ठीक है बच्चों। अब आपके पास कौन सी रेज पहुंच रही हैं, ये वाली और ये वाली। अब ये मत बोलना सर मेरी आंखों तक तो ये रेज आ ही नहीं रही है, बेटा एक्चुअली एंगल बहुत छोटा होता है, मैंने समझाने के लिए थोड़े बड़े बड़े एंगल्स दिखाए, तो मत ये समझना कि सर मेरी आंखें तो यहाँ पे, रे तो इधर से निकल गई, एक इधर से निकल गई, मुझे तो कुछ दिखेगा ही नहीं। अरे बेटा एंगल बहुत कम है, तुम्हारी आंखों तक आ रही है रेज, मैंने समझाने के लिए ऐसे ड्रॉ किया, ठीक है। बेंड हो गया अवे फ्रॉम नॉर्मल, ये तो पता है ना, डेंसर टू रेयरर में अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड हो जाता है, यस सर। अब हमारे पास जो रेज आ रही है ना, हमें ऐसा फील होता है कि ये तो यहां कहीं से आ रही है। देखो इनको एक्सटेंड करो, याद है वो एक्सटेंड वाला लॉजिक, क्योंकि इमेज वहीं पे बनेगी जहां पे रिफ्रैक्टेड रेज इंटरसेक्ट होंगी। ओ भाई साहब, तो हमारी आंखों को ऐसा लगता है कि ये रेज तो यहां कहीं से आ रही हैं, और इमेज वहीं पे बनती है जहां पे या तो रिफ्रैक्टेड रेज इंटरसेक्ट होती हैं या तो reflected rays. Session number one ray optics sir ने आपको बहुत अच्छे से समझाया था, है ना, कि रिफ्रैक्टेड या फिर रिफ्लेक्टेड रेज जहां पे इंटरसेक्ट होंगी वहीं पे बनेगा आपका इमेज। तो ये यहाँ पे इंटरसेक्ट होती है बेटा इनको एक्सटेंड करने पे, तो ये बन जाता है आपका इमेज, और इसीलिए आपको वो नींबू थोड़ा ऊपर दिखाई देता है instead of at the bottom of the surface. बेटा फील आई क्या? फील आ गई क्या? बोर्ड्स को लेके परेशान हुआ बिलिप्शा? अच्छा तुम लोग लिख रहे हो बोर्ड्स, कुछ लोग लिख रहे हैं बोर्ड, तो मुझे यहाँ पे दो चीजें समझ में आ रही हैं। कुछ लोग इस बात से परेशान हैं कि हमारा बोर्ड्स का एग्जाम है, और कुछ नमूने इस बात से परेशान हैं कि सर बोर्ड पे क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। तो तुम बताओ क्या दोनों परेशानी है तुम्हारे साथ या कोई एक परेशानी है? अगर बोर्ड वाली परेशानी है कि मैं बोर्ड पे क्यों नहीं पढ़ा रहा, तो वो कल तक ठीक हो जाएगी, और अगर बोर्ड्स वाली परेशानी है तो वो अगले हफ्ते से ठीक होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि अगले हफ्ते से एक बढ़िया सी सीबीएसई की सीरीज लॉन्च हो रही है जहां पे आपको पूरे बोर्ड्स के हिसाब से पढ़ाया जाएगा। बोर्ड्स के हिसाब से एक एक टॉपिक ट्वेल्थ का पकड़ पकड़ के दौड़ा दौड़ा के किल किया जाएगा बेटा, बिल्कुल तैयार रहना उसके लिए, ठीक है। चलो तुम ना इतना पूछ रहे हो तो बताता हूं मैं, नहीं बताऊंगा तो फिर आगे की स्लाइड्स दिख जाएंगी, आंसर्स दिख जाएंगे, ठीक है। लास्ट में बताता हूं, लास्ट में बताता हूं सेशन के कि क्या क्या प्लान किया तुम्हारे लिए। बहुत जबरदस्त प्लान किया बच्चों। देखो यार, इतना टाइम होने के बाद और इतना हमारे साथ टाइम गुजारने के बाद तुम्हें एक चीज तो समझ में आ गई होगी कि ये टीम तुमको मैक्सिमम देना चाहती है। हम कहीं कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते, चाहे वो टेस्ट की बात हो जाए, चाहे वो क्विज की बात हो जाए, चाहे वो रेगुलर सेशंस हो जहाँ पे छः छः सात सात सेशन में एक एक टॉपिक खत्म हो रहा है, चाहे वो वन शॉट वीडियोस की बात हो जाए जो अभी आने वाले हैं आपके सामने। नीट वाया एनसीईआरटी, जहां पे वो बच्चे फोकस करेंगे जिनको नीट देना है लेकिन वो एनसीईआरटी खुद से नहीं पढ़ पाते हैं, हर वीकेंड पे चलेगा ये बेटा वन शॉट वीडियोस। और उसके अलावा जो बच्चे सीबीएसई बोर्ड्स देने वाले हैं ट्वेल्थ का, उनके लिए नई सीरीज अगले हफ्ते से शुरू हो रही है। तुम बताओ हमने कहाँ कसर छोड़ी है? कोई कसर छोड़ी है क्या? कोई कसर नहीं छोड़ी है। चाहे आप सिर्फ नीट देने वाले हैं, चाहे आप नीट और बोर्ड्स दोनों देने वाले हैं, जैसा भी आपका सीन है, Unacademy NEET Toppers की अमेजिंग टीम आपके साथ है बेटा, है ना। तो जी जी सर, जी जी मैम और VT sir are there for you, don't worry about it, ठीक है। बताइए एपरेंट डेप्थ का लॉजिक क्लियर हुआ क्या बेटा आप सभी को? बताओ जरा मुझे एक बार, एपरेंट डेप्थ का लॉजिक क्लियर हुआ क्या? मतलब अभी तुम्हें मैंने ये सिखा दिया कि भाई हमें इमेज ऊपर क्यों दिखाई देती है, है ना, ये सिखा दिया सर ने आपको। बहुत बढ़िया सर, ये तो सही बात सिखा दिया आपने। अब बेटा एक चीज का ध्यान रखना, जहां पे मिस्टेक होती है वो बताता हूं मैं, ठीक है। हमेशा डेप्थ, डेप्थ जो आप मेजर करेंगे हमेशा वो इंटरफेस से मेजर करेंगे। यहीं पे गलतियां हो जाती हैं, बच्चों को फॉर्मूला पता होता है, कंसेप्ट पता होता है कि नींबू क्यों ऊपर गया, लेकिन क्वेश्चंस नहीं होते। क्वेश्चंस क्यों नहीं होते? कंसेप्चुअल क्लैरिटी की कमी है। ध्यान से सुनना, डेप्थ कहां से मेजर करना होता है? इंटरफेस से। इंटरफेस मतलब जहां पे वाटर और एयर मिल रहे हैं, वही तो इंटरफेस कहलाता है ना बच्चों।
ठंड लग रही है यार आज, जैकेट पहनना भूल गया मैं जल्दी जल्दी में, चलो कोई नहीं। देखो यहां से मेजर करेंगे आप, ये होगा बेटा एक्चुअल डेप्थ। कौन सा डेप्थ है बच्चों ये, प्यारे प्यारे बच्चों, नादान परिंदों, ये कौन सा डेप्थ है? ये एक्चुअल डेप्थ है जहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। लेकिन जहां पे आपकी इमेज मिली ना बेटा, वो आपको ऐसा अपीयर होता है कि वहां पे है इमेज, तो अपीयर से बना एपरेंट, है ना, कि अपीयर हो रहा है, ऐसा लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, आभास हो रहा है हमें ऐसा कि यहां पे है इमेज, तो that is why that is apparent. तो इसको हम बोलते हैं एपरेंट डेप्थ। ये एक्चुअल डेप्थ है जहां पे सही में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, लेकिन ये है एपरेंट डेप्थ। और बेटा एपरेंट डेप्थ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है D apparent is equal to D actual multiplied by mu two upon mu one. Please do remember that. D apparent का फॉर्मूला क्या है बेटा? D actual multiplied by mu two divided by mu one. अब मैं एक चीज और बता दूं तुम्हें, म्यू टू म्यू वन में बहुत कंफ्यूज रहते हैं बच्चे, परेशान हो जाते हैं, सर कौन सा म्यू टू लेना कौन सा म्यू वन लेना है, है ना। मान लो एग्जामिनर ने नीचे वाले को म्यू टू लिख दिया, ऊपर वाले को म्यू वन लिख दिया, मैं समझूंगा कैसे कि कौन सा म्यू टू है कौन सा म्यू वन है। तो बेटा बहुत ध्यान से सुनना मैं जो भी कह रहा हूं, ठीक है। अगर इस इंटरफेस की बात करोगे आप, ठीक है बेटा, ये इंटरफेस की बात करो, मान लो आप यहाँ पे इंटरफेस में कहीं पे बैठे हुए, ठीक है, बढ़िया तैर रहे हो पानी के ऊपर, बढ़िया ऐसे बैठ के आराम से फ्लोट कर रहे हो, और आपको ये जानना है कि रे कहां से कहां जा रही है, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात, कहां से कहां जा रही है रे। तो आप क्या बोलोगे कि इंटरफेस पे अगर मैं बैठा हूं तो रेज वाटर की तरफ से आती हैं, वाटर की तरफ से आती हैं और एयर की तरफ जाती हैं। बेटा मैं सही कह रहा हूं क्या? ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, सर क्या कह रहे हैं यहाँ पे? सर कह रहे हैं कि रेज वाटर की तरफ से आ रही हैं, देखो ये वाटर की तरफ से रेज आ रही हैं इस इंटरफेस पे और एयर की तरफ जा रही हैं। तो बेटा लॉजिक ये है, म्यू वन हमेशा उसे लिया जाता है जहां से रेज आ रही हैं। बताओ यहां पे रेज किधर से आ रही हैं? इंटरफेस की तरफ। इंटरफेस की तरफ बेटा रेज कहां से आ रही हैं? देखो वाटर से आ रही हैं, तो म्यू वन कौन सा होगा यहां पे? यहां पे वाटर वाला हो जाएगा म्यू वन। और म्यू टू कौन सा होता है? जिस मीडियम में रेज जा रही हैं, है ना, जिस मीडियम में, ऐसा मीडियम जिसमें रेज फाइनली जा रही हैं। अब तो कंफ्यूज नहीं हो गए, है ना? तो बेसिकली फॉर्मूले में mu two upon mu one होगा। म्यू टू उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जहां पे रेज फाइनली जाती हैं, और म्यू वन उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जहां से रेज आती हैं इंटरफेस की तरफ, है ना, बुलाती है मगर जाने का नहीं। चलो बेटा ये क्वेश्चन ट्राई करो बच्चों, एक बार ट्राई करो बेटा इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में ये जो एरो हैं, ये एरो थोड़ा सा ऐसे हॉरिजॉन्टली ऐसे टिल्ट हो गए हैं, है ना, लगता है किसी ने मेरे लैपटॉप को पकड़ के ऐसे रख दिया था, तो ग्रेविटी की वजह से जो एरो सीधा होना चाहिए था वो ऐसे चले गए हैं, बट मैं इनको जरा सीधा कर देता हूँ, ऐसे है बेटा वो एरो, ठीक है। मेरा जोक कुछ ही बच्चों को समझ में आया होगा, जिनको समझ में आया वो आज हंस लें, बाकी बच्चे अगली क्लास में हंस लेना जब समझ में आ जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। प्रिंटिंग मिस्टेक था बेसिकली, एरो जो है ऐसा होना चाहिए था वो ऐसे हो गया था, तो किसी ने पकड़ के लैपटॉप ऐसे रख दिया ना, तो ग्रेविटी की वजह से ऐसा। खैर हाँ बेटा देखो, ऑब्जेक्ट कहाँ पे है? ऑब्जेक्ट है हंड्रेड सेंटीमीटर डीप यहां पे, ठीक। तो बेटा बताओ हंड्रेड क्या हो गया? हंड्रेड हो गया सर एक्चुअल डेप्थ। बहुत बढ़िया, तुम तो बहुत इंटेलिजेंट निकले, अरे वाह। तो एपरेंट डेप्थ का फॉर्मूला सर ने क्या बताया? D actual multiplied by mu two upon mu one. अच्छा म्यू टू क्या होता है? ऐसा मीडियम जिसमें रेज जा रही हैं, वो तो यहाँ पे एयर है, है ना। तो आप लिखेंगे डी इंटू म्यू टू यानी कि एयर हो गया यहाँ पे, तो वो वन हो जाएगा। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है। म्यू वन यानी कि जहां से रेज आ रही हैं, कहां से रेज आ रही हैं इंटरफेस पे? वाटर से, तो वाटर है फोर बाई थ्री। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा D into three by four. D है बेटा hundred, hundred into three by four करने से आंसर आता है seventy five. Seventy five is the correct answer. यानी कि एक्चुअल डेप्थ तो हंड्रेड है, लेकिन आपको इमेज कहां पे फील होती है, कहां पे है? सेवेंटी फाइव पे फील होती है। ठीक है बच्चों, आसान क्वेश्चन था। अब एक बेटर क्वेश्चन देता हूं, ठीक है। देखो बर्ड फिश, इसको बोलते हैं फिश बर्ड प्रॉब्लम्स, ठीक है बेटा। चलो ट्राई करो एवरीवन, आराम से क्वेश्चन को पढ़ेगा हर एक बच्चा, प्यारा सा बच्चा, नमूना बच्चा, और उसको आराम से सॉल्व करने की कोशिश करेगा। बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, सारे रूल्स गेम के आपको क्लियर हैं कि कहाँ से डेप्थ को मेजर करना होता है, म्यू वन कौन सा होता है, म्यू टू कौन सा होता है। सर ने पूरी क्लैरिटी दी है आपको बच्चों। अगर जो जो चीज़ें सर ने बोली है आप अच्छे से लगाते हो, अच्छे से अप्लाई करते हो ना, तो आपको बहुत मजा आएगा और आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा। चलो तुम्हारे साथ साथ ना मैं भी सॉल्व करता हूँ, ठीक है। At what distance will the bird appear to the fish. अब देखो ये थोड़ा सा अंग्रेजी है यहाँ पे, ये थोड़ी सी अंग्रेजी है यहाँ पे, इस अंग्रेजी को समझो क्या कहना चाहते हैं वो। At what distance will the bird appear to the fish. कौन किसे देख रहा है बेटा? सबसे पहले तो ये डिसाइड करो कौन किसे देख रहा है आखिर। बर्ड फिश को देख रहा है या फिश बर्ड को देख रही है? देखो यहां पे लिखा है at what distance will the bird appear to the fish, मतलब फिश को बर्ड कहां पे दिखाई देगा, यानी कि कौन किसको देख रहा है? Fish is looking at the bird. सही कह रहा हूं ना मैं? देख लो एक बार फिर से कंफर्म कर लो। At what distance will the bird appear to the fish, fish को बर्ड कहां पे दिखाई देगा, यानी कि बेटा बर्ड है हमारा ऑब्जेक्ट, बर्ड क्या है हमारा ऑब्जेक्ट, और फिश क्या है बेटा ऑब्जर्वर। कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई? ये बात समझ में आना बहुत जरूरी है कि भैया ऑब्जेक्ट कौन है, ऑब्जर्वर कौन है, है ना। अब आप लोग इसको सॉल्व करो बच्चों, ठीक है। चलिए everyone, come on come on come on. Object हमारा बर्ड है इस बार, ठीक है। चलिए एवरीवन, तो मैं भी एक बार ट्राई कर लेता हूँ क्या इसका आंसर आना चाहिए। I will just try it out बेटा, ठीक है। So thirty six multiplied by mu two by mu one होता है, है ना। तो mu two mu two mu two, ओहो हो, मेरा तो आंसर मुझे दिखने लग गया है थोड़ा थोड़ा। हाँ ठीक है, तो ये हो जाएगा, हाँ सही है, ये हो जाएगा इतना, सही है। और इसको यहाँ से ऐसे ले आएंगे। मेरा तो हो गया, मेरा तो आंसर हो गया बेटा। चलो तुम लोग बताओ क्या आंसर है। तो Dharam is saying, Dharam is saying A, Madhumita is saying A, okay very nice very nice very nice. यार सारे बच्चे ए कह रहे हैं, बस कुछ कुछ बच्चों ने 96 बोला है। 96 तो ऑप्शन में ही नहीं है। मेरे प्यारे प्यारे नादान परिंदों, मासूम बच्चों, मासूम नमूनों, किसी बच्चे ने आंसर दिया 96। बेटा 96 तो ऑप्शन में ही नहीं है, क्या कर रहे हो? चलो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है बेटा, मजा आएगा देखना, सॉल्यूशन देखना मजा आएगा। और उन सभी बच्चों को बधाई जिन्होंने आंसर दिया है चौरासी, यानी कि 84, 84 is the correct answer. चलिए बच्चों देखते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। देखो अगर इस डायग्राम को मैं फिर से एक बार यहां पे बना लूं, फिर से बनाऊं, नहीं बनाऊं, नहीं बनाता हूं, छोड़ो, फिर से बना के कोई फायदा नहीं है, यहीं से देख लेते हैं बेटा। इस बार जो ऑब्जेक्ट है ना वो पानी के अंदर नहीं रखा है, हवा में है, क्योंकि बर्ड हमारा ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे फिश ने बोला मैं हर बार क्यों ऑब्जेक्ट बनूं, तुम हमेशा मुझे ऑब्जेक्ट बना देते हो, मेरे पास भी तो आंखें हैं, भगवान ने मुझे भी दो आंखें दी हैं, मैं भी देख सकती हूँ ऊपर, मैंने क्या बिगाड़ा तुम्हारा। तो उसने बोला नहीं मुझे ऑब्जेक्टिफाई मत करो <laughs> ना, फिश ने बोला मुझे ऑब्जेक्टिफाई मत करो, मैं ऑब्जर्वर बनूंगी अब, और मैं देखूंगी बर्ड की तरफ, बर्ड को करो ऑब्जेक्टिफाई करना भी है तो तुम्हें। तो इसने बोला ठीक है मैं देखूंगी बर्ड की तरफ, बर्ड बन गया बेटा हमारा ऑब्जेक्ट। बर्ड ने बोला ठीक है भाई साहब, और बेटा ऑब्जेक्ट से ही तो रेज निकलेंगी, जिसको तुम्हें देखना है वहीं से तो रेज निकलेंगी, तुम्हें मैं दिखाई दे रहा हूं क्योंकि मुझसे रेज ऐसे जा रही है अभी तुम्हारी तरफ रिफ्लेक्शन के बाद, ठीक है। तो बेटा बर्ड से रेज ऐसे निकलेंगी और इस मीडियम की तरफ जाएंगी, यानी कि वाटर वाले मीडियम की तरफ, और फाइनली फिश उसको देख पाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो देखो बच्चों ये जो इंटरफेस है इसमें कहां से रेज आ रही है इस बार? एयर से। अरे रे रे रे, एयर से आ रही है, तो यानी कि ये हमारा म्यू वन हो गया। याद है जहां से रेज आती हैं वही बन जाता है हमारा म्यू वन वाला मीडियम, और जहां रेज जाती हैं बेटा वो बन जाता है म्यू टू। देख रहे हो कहानी उल्टी हो गई है। अब पहले क्या हो रहा था, ऑब्जेक्ट पानी के अंदर था, तो पानी के पास से रेज इंटरफेस तक जा रही थी, तो ये म्यू वन था और ये म्यू टू था। बट अब ऑब्जेक्ट पानी में नहीं है, पानी में तो मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, लेकिन ऑब्जेक्ट तो ऊपर है, तो रेज वहां से आ रही है, ये म्यू वन बन गया है। ओ हो हो, अब देखना ध्यान से, क्या आपके प्यारे प्यारे गौरवाचार्य ने आपको ये भी बताया था कि हमेशा डेप्थ को कहां से मेजर करना होता है, इंटरफेस से, इंटरफेस से मेजर करना होता है। तो बताओ इंटरफेस से बर्ड का डिस्टेंस कितना है, बर्ड का डेप्थ कितना है इंटरफेस से, 36 है। तो बेटा वो एक्चुअल डेप्थ है 36, क्योंकि बर्ड एक्चुअली में 36 पे है। तो हम यहां पे लिखेंगे D apparent is equal to D actual यानी कि 36 मल्टीप्लाइड बाय बेटा mu two by mu one, और इस बार म्यू टू कौन सा है, वाटर म्यू टू है, क्योंकि रेज वहां जा रही हैं। तो आप लिखेंगे 36 into mu two is four by three upon one, mu one is one, right, air है वन। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, फोर्टी एट। मतलब तुम्हें पता है एक्चुअली तो बर्ड कितनी दूरी पे है, 36 पे, बट जब फिश उसको देखेगी ना तो इंटरफेस से बर्ड उसको थोड़ा दूर नजर आएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि रेज रेरर से डेंसर की तरफ आ रही थी, तो रेरर से डेंसर में वो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो गई, एंगल कम हो गया। इसको जब आप एक्सटेंड करोगे ना तो ये पीछे जाएगा यहां कहीं पे, मेरी बात समझ रहे हो? इसलिए इस बार दूर दिखाई देगा। कितने डिस्टेंस पे दिखाई देगा बेटा, 48। लेकिन 48 कहां से है, इंटरफेस से है, हमें तो फिश से बताना है। तो फिश से कितना डिस्टेंस होगा, देखो यहां से यहां तक बेटा 36, फिर इंटरफेस से वहां तक 48, 36 और 48 को जब आप ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 84। वाह, समझ में आया है ना, समझ में आया? जिन बच्चों ने 96 आंसर दिया, आई थिंक उन्होंने नीचे भी 48 ले लिया। नहीं बेटा, नीचे कहाँ Refraction हो रहा है, Refraction तो इनकमिंग लाइट का होता है, है ना? तो इनकमिंग लाइट जो बर्ड से आई है उसी का तो Refraction हुआ। फिश तो 36 पे है तो 36 पे ही है वो, क्योंकि फिश को ही तो देखना है। Refraction तो इनकमिंग लाइट का होता है, तो इनकमिंग लाइट जो आ रही थी एक्चुअली 36 से आ रही थी, लेकिन वो 48 बन गई बिकॉज ऑफ Refraction. बेटा मुझे तो जबरदस्त वाली फील आई है, अगर तुम्हें भी जबरदस्त वाली फील आ गई है ना तो थोड़ी गंगा बहा दो, ठीक है, गंगा बहा दो जल्दी से। Come on everyone, come on बेटा, कम ऑन एवरीवन। कोई बच्चा बोल रहा है सर एक्चुअल 72 क्यों नहीं? अजय तिवारी ने ये है ना अपॉर्चुनिटी ली है कि सर एक्चुअल आपने 36 क्यों लिया, 72 क्यों नहीं लिया। तो बेटा मैं तब से यही तो चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ, बड़े प्यार से समझा रहा हूँ कि एक्चुअल डेप्थ इंटरफेस से मेजर किया जाता है, इंटरफेस से ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तुम अगर 72 बोलोगे तो 72 इंटरफेस से थोड़ी ना है, वो तो मछली से चिड़िया के बीच का डिस्टेंस है, मुझे वो थोड़ा ना लेना है, मुझे तो इंटरफेस से बर्ड का डिस्टेंस लेना है। तो इंटरफेस से बर्ड 36 वही लेंगे। क्लियर है बेटा? कोई डाउट सर ने छोड़ा है क्या? सारे डाउट्स हटा दिए हैं, right everyone? Yes everyone, yes बेटा, कम ऑन कम ऑन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, I am very happy. चलिए आगे बढ़ते हैं और नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। चैप्टर नहीं बल्कि एक टॉपिक है बेटा, प्रिज्म एक बहुत अच्छा टॉपिक है बच्चों। और प्रिज्म पढ़ाने के बाद मैं आपको Refraction थ्रू प्लेन स्लैब भी पढ़ाऊंगा, जो कि अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ऐसा होगा कि आज प्रिज्म का लेक्चर वन है, आप ऐसा कह लो बच्चों, लेकिन प्रिज्म को एक लेक्चर में खत्म करना बहुत बड़ी नाइंसाफी है और वो होगा भी नहीं खत्म वैसे, ठीक है। तो हम एक और लेक्चर लेंगे, अगला सेशन जो होगा बच्चों वो भी प्रिज्म के ऊपर होगा, जहां पे आपको dispersion of prism, thin prism, ये सब चीजें सिखाई जाएंगी। लेकिन आज प्रिज्म के सारे बेसिक्स कर लेते हैं, क्या कहते हो बच्चों, है ना? आज प्रिज्म के सारे बेसिक्स कर लेते हैं। चलो मैं आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछता हूं बेटा, क्या ये एक प्रिज्म है? ये ये डिस्पर्शन हो रहा है, डिस्पर्जन हो रहा है यहाँ पे, वो हम कल की क्लास में पढ़ेंगे। बहुत अमेजिंग फैक्ट होता है, बहुत अमेजिंग कंसेप्ट है बच्चों कि जब व्हाइट लाइट को प्रिज्म से गुजारा जाता है ना, तो वो अलग अलग कलर्स में टूट जाती है, मतलब ऐसे फैल जाती है, तो उसको डिस्पर्जन होना कहते हैं, पूरा विबग्योर बनता है, ये हम देखेंगे बाद में। बेटा बताओ, is it a prism, yes और no? Yes sir, it is a prism. ठीक है, बहुत बढ़िया, आपका आंसर मुझे बहुत अच्छा लगा कि सभी बच्चों ने बोला कि हाँ सर बिल्कुल ये प्रिज्म है, और सर बहुत खुश हुए आपका आंसर देख के बेटा। लेकिन अब अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या ये एक प्रिज्म है, तो आप क्या बोलोगे? क्या ये एक प्रिज्म है बेटा? ये ग्लास का स्लैब है मान लो, क्या ये एक प्रिज्म है? यस और नो, यस और नो, यस और नो, यस और नो, यस और नो। इसके बारे में पूछा है मैंने, दूसरे वाले के बारे में। ये ग्लास स्लैब है, ऐसे रखा हुआ है, क्या ये एक प्रिज्म है? क्या ये एक प्रिज्म है? अभी भी बहुत सारे बच्चे यस कह रहे हैं। आप पिछले वाले के लिए यस कह रहे हो कि इस वाले के लिए यस कह रहे हो? नहीं, अब नो आना शुरू हो गए, मतलब आप इसके लिए कह रहे हो कि ये प्रिज्म नहीं है, है ना? चलिए बहुत बढ़िया। मैं आपको एक आज कंसेप्ट से रूबरू कराता हूं, जो कंसेप्ट बहुत कम बच्चों को पता है। पता है ये ग्लास स्लैब है वैसे तो, ये आप देखोगे तो कुछ ऐसा सा दिखाई देगा बेटा, है ना? इसका अगर थ्री डी व्यू में बना दूं तो ऐसा कुछ दिखाई देगा, but even this can behave as a prism. हमेशा याद रखना, प्रिज्म कोई शेप नहीं है, प्रिज्म जस्ट एक कंसेप्ट है, ठीक है। अब अब बच्चे कंफ्यूज होना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि एक बार कंफ्यूजन बनता है तभी तो जब कंसेप्ट क्लियर होता है तो मजा आता है, है ना बेटा? देखो, अगर इस स्लैब में मैं कुछ ऐसा बोलता हूं बेटा कि मान लो, है ना, ध्यान से सुनना मेरी बात, मान लो एक रे यहां से आती है, ठीक है, एक रे ऑफ लाइट यहां से आई, ठीक है बेटा।
अब सोचो वो रेयरर से डेंसर जा रही है प्रिज्म, मतलब इसका स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, ग्लास का बना है मान लो, तो रेयरर से डेंसर में कैसे बेंड हो जाएगी वो? टुवर्ड्स द नॉर्मल, यानी कि ये एंगल थोड़ा कम हो जाएगा, ऐसे जाएँगी रेस, ठीक है। और फिर दूसरे वाले सरफेस से दोबारा Refraction होगा और इस टाइम वो away from the normal bend होंगी, क्योंकि अब वो डेंसर से रेयरर जा रही हैं। Are you able to follow me बच्चों? Are you able to follow me guys? यहाँ पे रेयरर था, यहाँ पे डेंसर था, तो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हुआ, है ना। उसके बाद अब ये away from the normal bend होगा। यहाँ पे हम नहीं बोलेंगे कि ये प्रिज्म है, ये प्रिज्म नहीं है। It is simply, you know what, it is simply glass slab का Refraction. ये हम अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। इसके कुछ फॉर्मूले होते हैं, यहाँ पे शिफ्ट ऑफ इमेज पढ़ाया जाता है, पैरेलल शिफ्ट पढ़ाया जाता है, सब आपको सर पढ़ाएँगे, आप भरोसा रखो, आराम से बैठो, सब करो, है ना। लेकिन अभी अभी सर ने बोला था कि ये प्रिज्म की तरह भी बिहेव कर सकता है, सर वो कैसे होगा? तो देखो, अगर मैं कुछ ऐसा बोलता हूं बेटा, ध्यान से सुनना मेरी बात, बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। अगर सर ने कुछ ऐसा बोला कि मान लो यहां पे जो रेज है बेटा, पहले इस सरफेस को यहां पे जाके टकराती हैं, ठीक है, यहां पे। अब यहां से Refraction होगा, टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होंगे वो, तो मान लो ये उसके बाद यहां से जाके टकराता है इस वाले सरफेस से, देख रहे हो कहां हुआ दूसरा Refraction, यहां पे, और फिर यहां के बाद कुछ तो हुआ है ना, कुछ तो Refraction हुआ, फिर ये ऐसे चला गया। बच्चों बताओ, ध्यान से सुनना मेरी बात, पहले वाले केस में किन दो सरफेसेस में Refraction हुआ? एक सरफेस ये था बेटा, है ना, और एक सरफेस ये था। बच्चों क्या मैं कह सकता हूं ये दोनों सरफेसेस एक दूसरे के पैरेलल थे? हाँ। तो अगर जिन दो सरफेस में Refraction हुआ है, अगर वो एक दूसरे के पैरेलल हैं तो वो प्रिज्म नहीं है, तो वो प्रिज्म नहीं है। लेकिन दूसरे केस में देखो, एक सरफेस जिसमें Refraction हुआ वो ये है, दूसरा सरफेस जिसमें Refraction हुआ वो ये है। ओ, मतलब यहां पे ये दो सरफेसेस किसी एंगल में इंक्लाइंड है, वो पैरेलल नहीं है। तो ऐसे दो सरफेसेस जिनके थ्रू Refraction हो रहा है, अगर वो किसी एंगल में इंक्लाइंड हैं तो उस Refraction में आप प्रिज्म का कंसेप्ट लगाते हैं। और जो दोनों सरफेसेस के बीच का एंगल होता है बेटा, जो दोनों सरफेसेस के बीच का एंगल होता है वो प्रिज्म एंगल कहलाता है या फिर एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाता है। यहां पे angle of prism A will be equal to 90 degree. मतलब कितना जबरदस्त कंसेप्ट सर ने आपको सिखा दिया कि even in a glass slab prism concept can be applied. हमें जरूरत क्या है, बस जो Refraction होना चाहिए ना, वो दो इंक्लाइंड सरफेसेस के बीच में होना चाहिए, जो एक दूसरे से 90 डिग्री पे या किसी भी एंगल पे हो, पैरेलल नहीं होने चाहिए। That's it. Wow, मतलब बेटा ये कंसेप्ट आपको बहुत गोल्ड कंसेप्ट है जो दिया जा रहा है। अगर फील आई है तो बता दो, जल्दी से बता दो बेटा।
अब देखना, अब देखना तुम इस लॉजिक को प्रिज्म में लगा के देखो जरा एक बार, ठीक है। देखो इस सरफेस पे लाइट ऐसे आई, ठीक है बेटा, इस सरफेस पे लाइट आई, पहला Refraction हुआ ऐसे गई, दूसरा Refraction हुआ ऐसे गई। देखो एक यहां से Refraction हुआ और एक यहां से Refraction हुआ, क्या दोनों के बीच में कोई एंगल है theta which is not 180 degree, which is not 0 degree? Yes sir, they are not parallel to each other, तो definitely it is a prism. और ये जो एंगल है दोनों सरफेसेस के बीच का बेटा, वो एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाएगा, वही एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाएगा। मान लीजिए अगर ये 30 डिग्री है तो आप कहेंगे angle of prism is 30 degree, ठीक है बच्चों, है ना। तो कुछ भी नहीं है बेटा, जब भी दो सरफेसेस जिनमें Refraction हो रहा है अगर वो किसी एंगल पे हैं तो वहां पे प्रिज्म का कंसेप्ट लगेगा, लेकिन अगर वो दो सरफेसेस एक दूसरे के पैरेलल हैं तो प्रिज्म का कंसेप्ट नहीं लगेगा, ठीक है बच्चों। अब मैं आपको एक छोटा सा और क्वेश्चन देता हूं, ठीक है, जहां ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं और मेरा काम उन्हीं का कंफ्यूजन हटाना है। In my experience whatever I have learned बच्चों, मैं आपको वही चीज बताता हूं कि आपसे क्या क्या मिस्टेक्स हो जाती हैं, ठीक है। देखो बच्चों, मान लो ऐसा गिवन है कि ये वाला एंगल आपका 70 डिग्री है, ये वाला एंगल भी आपका 70 डिग्री है, ये वाला एंगल आपका 40 डिग्री है, ठीक। मैंने ऐसा बोला, ठीक है बेटा, मैंने कुछ ऐसा बोला कि लाइट रे यहां से ऐसे आती है, ठीक है बेटा, यहां के बाद ऐसे जाती है और यहां के बाद ऐसे निकल जाती है। बताओ एंगल ऑफ प्रिज्म कितना होगा, ठीक है। तो ज्यादातर बच्चे इस ऊपर वाले को ही एंगल ऑफ प्रिज्म मान लेते हैं बाय डिफॉल्ट, क्योंकि सर हमें तो ऐसे ही सिखाया गया था स्कूल में, है ना, कि जब प्रिज्म ऐसे अप अपराइट रखा हुआ तो ऊपर वाले एंगल को एंगल ऑफ प्रिज्म मान लो। नहीं, गलत बात। तुम एंगल उनके बीच में देखोगे जिन दो सरफेसेस के बीच में Refraction हो रहा है। तो यहां पे आप देखो, यहां पे एक सरफेस है जिसमें Refraction हो रहा है और यहां पे एक सरफेस है जिसमें Refraction हो रहा है। तो एंगल ऑफ प्रिज्म ये नहीं होगा, ये क्यों होगा? वो तो इन्वॉल्व ही नहीं है इस पूरी कहानी में। 70 degree will be the angle of prism, है ना बेटा? यस, देखो क्या जबरदस्त कंसेप्ट आपको सर ने सिखा दिया। अगर मजा आ गया है ना, अगर फील की गंगा बही है ना बेटा, तो चैट बॉक्स में सैलाब दिख जाना चाहिए, सुनामी दिखनी चाहिए अभी चैट बॉक्स के अंदर। और ये वो गोल्डन पॉइंट्स हैं जो आपको जनरली पढ़ाए नहीं जाते हैं और आपसे कंसेप्चुअल मिस्टेक्स हो जाती हैं जब आप टेस्ट देते हो या फिर कोई भी एग्जाम देते हो, राइट एवरीवन? यस। तो any two surfaces if they are inclined at any angle, prism concept can be applied. Prism angle कुछ नहीं होता है, उन्हीं दो सरफेसेस के बीच का एंगल ऑफ इंक्लिनेशन को हम प्रिज्म एंगल कहते हैं, ठीक है बच्चों? यस, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अब हम लोग आते हैं सबसे नॉर्मल सिचुएशन में। सबसे नॉर्मल सिचुएशन में बिल्कुल आपको लेमैन लैंग्वेज में पढ़ाने के लिए ऐसा बोल दिया जाता है कि ये होता है एंगल ऑफ प्रिज्म।
लेकिन अगर इसको एंगल ऑफ प्रिज्म बोला गया है ना, तो ऑटोमेटिकली एक रिफ्रैक्टिंग प्लेन ये वाला होगा और एक रिफ्रैक्टिंग प्लेन बेटा ये वाला होगा, तो इन्हीं के बीच के एंगल को तो हम ए कह रहे हैं। बात समझ में आ रही है बेटा, है ना? इन्हीं के बीच के एंगल को हम ए कह रहे हैं। तो एंगल ऑफ प्रिज्म जरूरी नहीं है कि यही वाला हो, वो डिपेंड करता है कि रिफ्रैक्टिंग प्लेन कौन कौन से हैं। ठीक है बेटा, चलिए बहुत बढ़िया, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है, तुम्हें भी आ रहा होगा शायद, है ना। फिर आता है एक डेविएशन एंगल। डेविएशन एंगल क्या होता है बच्चों? मान लो यहां से एक लाइट ऐसे आई, ठीक है, ये लाइट ऐसे आई यहां पे, ठीक है बेटा, इसका Refraction हुआ, फिर दूसरा Refraction हुआ, ऐसे चलेगी। अभी समझाऊंगा कि Refraction में कैसे डायग्राम बनाते हैं, एवरीथिंग I tell, ठीक है। अब सोचो जरा इस रे के बारे में, इस इनकमिंग रे के बारे में सोचो। अगर यहां पे कोई प्रिज्म नहीं होता, ठीक है, यहां पे मान लो कोई प्रिज्म था ही नहीं, तो ये बेचारी जो रे ऐसे आ रही थी वो ऐसे ही निकल लेती है ना बेटा, बिना किसी डेविएशन के ऐसे निकल लेती, वो चुपचाप ऐसे चली जाती स्ट्रेट लाइन में। लाइट रे तो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, चुपचाप वैसे निकल जाती। प्रिज्म के आ जाने से क्या हुआ? प्रिज्म के आ जाने से इसका पहला डेविएशन यहां पे हो गया और फिर दूसरा फाइनली वो ऐसे चली गई। तो जिस रे को ऐसे जाना था, ऐसे जाना था, वो बेंड होके डेविएट होके ऐसे चली गई। तो ये जो एंगल है ना, इसी को हम डेविएशन एंगल कहते हैं कि कितना उस रे में डेविएशन आ गया। इसको आप डेल्टा से डिनोट करोगे, ठीक है बच्चों, इसको आप किससे डिनोट करोगे? डेल्टा से डिनोट करोगे। तो एंगल था ऐसा, लेकिन फाइनली उसको ऐसे जाना पड़ा, that is angle of deviation. Angle of deviation ही आज हम सीखेंगे, बेसिक आज कर लेंगे। कल की क्लास से हम लोग बढ़िया बढ़िया से टॉपिक करेंगे प्रिज्म के, थिन प्रिज्म करेंगे, है ना, डिस्पर्जन करेंगे और ये सब करेंगे। बेटा अगर सब कुछ सही चल रहा है ना और आप चाहते हो कि आगे बढ़ें, तो फटाफट एक बार तो सबसे पहले लाइक करो सेशन को, ठीक है, सब्सक्राइब करो बेटा चैनल को और ढेर सारे दिल दिखा दो चैट बॉक्स के अंदर, ताकि सर का मोटिवेशन भी हाई हो जाए हमेशा की तरह, ठीक है। चलो एवरीवन, ये दो तीन काम जरा जल्दी से कर दीजिए आप लोग, है ना। अगर लाइक नहीं किया अभी तक सेशन को तो फटाफट लाइक कर दीजिए। और हाँ, कुछ बच्चे बोलते हैं सर दो बार लाइक कर दें, तो इसका आंसर है मेरे पास, हमेशा लाइक ऑड नंबर में करना, एक बार करो, तीन बार करो, पांच बार करो, सात बार करो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, ऑड नंबर में करो, ठीक है। हाँ <laughs> चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें रे डायग्राम की ट्रेसिंग कैसे की जाती है, ठीक है। ये जो रे डायग्राम यहाँ पे बनता है बेटा, वो कैसे हम लोग बना सकते हैं, how do we trace the ray diagram, that I am going to tell you now. देखो सबसे पहले बच्चों हम ऐसा मान लेते हैं कि ये हमारा पहला रिफ्रैक्टिंग सरफेस होने वाला है, ठीक है। तो यहां पे हमने लाइट रे को देखो ऐसे इंसिडेंट कराया, ये देखो ऐसे कराया इंसिडेंट, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, किसी बच्चे ने अभी लिखा था कि सर वो दो मिरर वाले प्रॉब्लम्स और मिरर की वेलोसिटी वाले प्रॉब्लम्स रह गए थे, है ना, किसी बच्चे ने अभी लिखा था, मैंने देखा। तो बेटा उसके लिए ना मैंने अलग से सेशन प्लान किया है। मेरा प्लान ये है कि जो नॉर्मल टॉपिक्स है ना उनको चलो फटाफट फटाफट निपटा लेते हैं, अलग से सेशन करेंगे जिसमें हाई लेवल के क्वेश्चंस करेंगे, तो वहां पे दो मिरर का कॉम्बिनेशन है ना, एक सेशन लगेगा बस, दो मिरर का कॉम्बिनेशन कर लेंगे, वेलोसिटी इन स्फेरिकल मिरर कर लेंगे, अलग से करेंगे तो ज़्यादा फील आएगी। पहले बेसिक बेसिक चीज़ें निपटा लेते हैं, फिर थोड़ा सा हाई लेवल की चीज़ें, ठीक है बेटा। हाँ जी, अब देखो बेटा यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा नॉर्मल कहलाएगा क्या बच्चों? देखो ये नॉर्मल कहलाएगा, है ना, बिल्कुल सही बात है। तो बेटा नॉर्मल के साथ ये जो एंगल बना इंसिडेंट रे का, उसको हम क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। बहुत बढ़िया, एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं सर, ठीक बात है सर, बात समझ में आती है, नो परेशानी, नो इशू, है ना। अच्छा सोचो, ये तो रेयरर मीडियम है बाहर वाला, अंदर तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा कुछ, म्यू होगा कुछ प्रिज्म का, तो बेंड कैसे होगी रे पता है? टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होके कुछ तो ऐसे चली जाएगी रे, ठीक है बेटा। ये देखो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो गई, पहला Refraction हो गया पहले सरफेस पे। मान लो इसको मैं कहता हूं बच्चों आर वन, आर वन का मतलब क्या है समझ रहे हो? Refraction angle at the first surface, ठीक है बच्चों, refraction angle at the first surface, तो आर वन हो गया। उसके बाद बच्चों यहां पे इस सरफेस पे, इसको ब्लू से ड्रॉ करें क्या बेटर होगा मेरे ख्याल से, है ना। इस सरफेस पे आप मान लो नॉर्मल कुछ ऐसा बनेगा परपेंडिकुलर टू द सरफेस, और फिर रे जो है अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड हो जाती है, और ये एंगल कहलाता है ई। ई क्या है? Angle of emergence. Repeat after me बच्चों, type in the chat box, क्या है ई? Angle of emergence. और ये वाला जो एंगल बना ना नॉर्मल के साथ, इसको हम लोग कहते हैं बेटा आर टू, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं बच्चों? Are to. एक बार देखो डायग्राम क्लियर हो रहा है क्या? पहला Refraction पहले सरफेस पे हुआ, एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है, Refraction के बाद नॉर्मल के साथ आर वन एंगल बना, और बाद में दूसरे सरफेस पे are to हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस, ई हो गया एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है बच्चों। यहां पे ये म्यू है और आउटसाइड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो म्यू वन ले लेते हैं, ठीक है, अंदर वाले को म्यू टू ले लें क्या बेटा? म्यू टू ले लेते हैं, चलो क्या इशू है, है ना, एक ही बात है, बाहर वाले को म्यू वन ले लेते हैं, ठीक है। अब हर एक बच्चा एक चीज बड़ी आसानी से बता सकता है कि I R one में क्या रिलेशन होगा। ये आपको स्नेल्स लॉ सिखा के गया है पहले ही। स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग आप क्या लिख सकते हो पता है? आप लिखोगे म्यू वन साइन आई, है ना बेटा, is equal to mu two sine R one. Check करो बच्चों सब सही है क्या? चेक करो बेटा सब कुछ सही है क्या? मैंने क्या किया है, पहले सरफेस पे यानी कि यहां पे स्नेल्स लॉ लगाया है, दैट्स इट। तो बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन, तो मैंने लिखा म्यू वन साइन आई, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू, तो मैंने लिख दिया mu two sine R one. कोई परेशानी बेटा नहीं ना? चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा स्नेल्स लॉ तो सेकंड सरफेस पे भी लगाया जा सकता है सर, है ना। सेकंड सरफेस पे अगर आप देखोगे तो ये वाला एंगल बेटा आर टू है, तो आप लिखेंगे mu two sine R two is equal to mu one sine E, है ना बच्चों। देखो इक्वेशंस बनते जा रहे हैं, ये अपना इक्वेशन नंबर वन, ये अपना इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं, बेसिक बेसिक सी बातें हम समझ रहे हैं, इस पे भी क्वेश्चंस आते हैं बेटा। ठीक है, कितने इक्वेशन सर ने बना दिए बड़ी आसानी से? दो इक्वेशन। दो इक्वेशन बनाने के लिए सर ने ऐसा क्या किया, सर ने सिर्फ दो जगह स्नेल्स लॉ लगाया है। एक जहां पे इंसिडेंस हुआ वहां पे लगा दिया Snell's law, mu one sine I is equal to mu two sine R one, और एक जहां पे इमरजेंस हो रहा है लाइट का वहां पे लगा दिया mu two sine R two is equal to mu one sine E. ठीक है बेटा, चलिए बहुत बढ़िया सर, फील आ गई, बहुत बढ़िया, नाइस। और बेटा ये वाला जो एंगल है ना, इसको हम अपन ए कहते हैं, यानी कि एंगल ऑफ प्रिज्म कहते हैं, है ना बच्चों, इसको हम ए कहते हैं। तो बच्चों अगर इस इस वाले नॉर्मल को और इस वाले नॉर्मल को आगे आप ज्वाइन करोगे ना, ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है, इसको आप अगर ज्वाइन करोगे तो देखना, एक मैं ना आपको कुछ बढ़िया सी बात बताता हूं। ये वाला पॉइंट पकड़ो, ये वाला पॉइंट पकड़ो, ये वाला पॉइंट पकड़ो और ये वाला पॉइंट पकड़ो, ठीक है। ये एक है ना, आप कह सकते हो कि रेक्टेंगल सा कुछ तो बन रहा है बेटा, है ना, ऐसा कुछ, ठीक है। आपको पता होगा टोटल एंगल जो होता है ना यहाँ का, वो 360 डिग्री होता है, पढ़ा है ना बेटा आपने, 360 डिग्री होता है टोटल एंगल, ठीक है। अगर आप सिंपली यहाँ पे टोटल एंगल का फॉर्मूला लगाते हो 360 डिग्री, आपको पता ही है कि यहाँ से यहाँ तक ये 90 डिग्री है, यहाँ से यहाँ तक ये भी 90 डिग्री है। मैं पूरा करके नहीं बता रहा, सिंपल ज्योमेट्री है। अगर आप यहाँ पे टोटल एंगल को वन, मतलब 360 डिग्री रखोगे तो आपका आंसर आएगा एक कि A is equal to R one plus R two. करके देख लेना, मैं थोड़ा टाइम बचा रहा हूँ यहाँ पे। हालांकि मैं आपको एक और बात बता दूं, NEET के लिए तो ये फॉर्मूला काम कर जाएगा, कोई इशू नहीं है। बोर्ड्स वालों के लिए डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है, जो मैं NEET वाया एनसीईआरटी में या फिर सीबीएसई वाले में मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। जब मैं आपको एनसीईआरटी के बारे में बताऊंगा ना कुछ कुछ चीज़ें, तो उस टाइम पे मैं आपको ये चीज़ बता दूंगा कि कैसे डेराइव किया गया। बट हाँ, A is equal to R one plus R two होता है, वो हमने कैसे किया आपको थोड़ा आइडिया तो लग ही गया है ना। टोटल एंगल 360 है, उस लॉजिक को यूज करके हमने कर लिया है बेटा, ठीक है। बहुत बढ़िया सर, ये आ गया समझ में। बेटा कितने इक्वेशंस बन चुके हैं बताइए, सब बच्चे बताइए कितने इक्वेशंस बन चुके हैं। तीन इक्वेशंस बन चुके हैं। पहला स्नेल्स लॉ से आया, दूसरा भी स्नेल्स लॉ से आया, तीसरा आया सिंपल ज्योमेट्री से। एक और इक्वेशन बनेगा बच्चों जो हमें डेविएशन बताएगा। डेविएशन याद है आप सभी को? मैंने आपको बोला था ना कि ये जो इंसिडेंट रे है ये एक्चुअली ऐसे कंटिन्यू करेगा, अगर यहाँ पे प्रिज्म नहीं होता तो it would have continued like that, लेकिन अभी तो है, अभी तो है वहां पे प्रिज्म, तो यहाँ पे डेविएशन आएगा। उस डेविएशन को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये वाला एंगल कहलाता है हमारा डेविएशन एंगल। इसका भी मैं आपको अभी डेरिवेशन नहीं दे रहा हूं, वो पाँच दस मिनट ले लेगा। आप चाहो तो NEET वाया एनसीईआरटी में जब Ray optics होगा तो मैं करा दूंगा ये डेविएशन का भी डेरिवेशन। सिंपल है वैसे, सिंपल एंगल के ही थ्रू करना होता है। फॉर्मूला आता है बच्चों डेविएशन का, I plus E minus A, fourth equation.
एंड बिलीव मी गाइस, अगर आप NEET की तैयारी कर रहे हैं, जो कि आप ऑब्वियसली कर रहे हैं, तो आप प्रिज्म का कोई भी क्वेश्चन इन चार इक्वेशंस को यूज करके सॉल्व कर सकते हो। अभी मैं एक क्वेश्चन करा देता हूं, पूरी पूरी फील आ जाएगी, लेकिन आपको उससे पहले दो मिनट का टाइम देता हूं बेटा, एक बार सारे इक्वेशंस ध्यान से देख लो, ठीक है। पहला इक्वेशन स्नेल्स लॉ से आया, दूसरा इक्वेशन भी स्नेल्स लॉ से आया दूसरे सरफेस पे, तीसरा इक्वेशन ज्योमेट्री से आया है A is equal to R one plus R two, और चौथा इक्वेशन भी वैसे ज्योमेट्री से ही आता है जो कि होता है डेल्टा यानी कि deviation is equal to I plus E minus A. ठीक है बच्चों, अरे फील आ गई है क्या, बता दो मुझे जल्दी से एक बार, जल्दी से दिल बनाओ, ऐसे नहीं काम चलेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। अभी हम एक क्वेश्चन करते हैं बट जल्दी से एक बार दिल बनाइए। फोर्थ इक्वेशन फिर से बता दो बेटा अभिलिप्सा, अभी के लिए तो आप इसको याद कर लो, ठीक है, कि डेविएशन का फॉर्मूला होता है I plus E minus A. आप NEET वाया एनसीईआरटी में जब हम Ray optics करेंगे ना तो मैं आपको डेरिवेशन का तरीका बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे डेरिवेशन करेंगे तो टाइम लग जाएगा, प्रॉब्लम्स के लिए टाइम नहीं बचेगा। अभी हम लोग थोड़े क्वेश्चंस कर लेते हैं, डेरिवेशन आपको बाद में दे दिया जाएगा, ये फॉर्मूला अभी आप याद करो, ठीक है बेटा, है ना। हाँ, डेविएशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सही। किस बच्चे ने बोला? आयत ने बोला कि डेविएशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, है ना। चलो मनीषा, फरहान, माधुरी, एकता, दीक्षा, सैक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एवरीवन। आयत, संदीप, दीक्षा, सामुराई गेमिंग, क्या बात है, पायल, रूपाली, एकता, शुभम, प्रियंका, आर्यन, शंकर, क्या बात है, बहुत बढ़िया एवरीवन, गुड जोश, जोश आप लोग पूरा पूरा दिखा रहे हैं। चलिए बेटा फाइनली एक क्वेश्चन करते हैं और प्रिज्म कंसेप्ट को करते हैं किल। क्या सर ने यही फॉर्मूला बताया, A is equal to R one plus R two? जी हाँ। क्या सर ने ये फॉर्मूला भी बता दिया, deviation is I plus E minus A? Yes. Question आपके सामने है, आपको निकालना है आर वन, आपको निकालना है are to, आपको निकालना है E as well as delta. चार चीजें निकालनी है। सच सच बताओ सर ने कितने इक्वेशंस बताए हैं? सर ने कितने इक्वेशंस बताए? ए का मतलब होता है बेटा angle of prism, angle of prism है वो, ठीक है, दो प्लेन्स के बीच में कितना एंगल है। चार इक्वेशंस बताए हैं सर ने, और ध्यान से देखो तो कितनी चीजें आपसे पूछी गई हैं, चार चीजें। तो बेटा ये सिंपल सा रूल होता है कि अगर आपके पास चार इक्वेशंस हैं तो मैक्सिमम चार ही अननोन्स हो सकते हैं। जितने इक्वेशंस हो सकते हैं ना उतने ही अननोन हो सकते हैं। ऐसे अगर आप फील करोगे तो मजा आता है किसी भी क्वेश्चन को करने में। फिर आपको लगता है यार ये सही है, मेरे पास चार इक्वेशंस हैं और सर ने चार ही चीजें पूछी हैं, मतलब चारों इक्वेशन लगाऊंगा तो मेरा आंसर तो डेफिनेटली आ जाएगा, है ना बेटा। चलो आपके साथ साथ मैं भी सॉल्व करता हूं। कुछ बच्चे आर वन का आंसर थर्टी डिग्री दे रहे हैं, I can see that. Kamal ने बोला है, अभिलिप्सा ने बोला है। देखो अभिलिप्सा अभी थोड़ी देर पहले बोल रही थी कि सर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है इस टॉपिक में, क्वेश्चन नहीं होते हैं। हो तो रहे बेटा आपसे क्वेश्चंस, कौन सी बड़ी बात है, चार इक्वेशंस हैं बस। हाँ अभी थिन प्रिज्म पढ़ाऊंगा, डेविएशन पढ़ाऊंगा तो कुछ इक्वेशंस और आ जाएंगे।
डेविएशन और आई का ग्राफ देखेंगे, एक इक्वेशन और आ जाएगा। बट बेटा मैं गारंटी दे रहा हूँ सिंप्लीफिकेशन एट इट्स बेस्ट आपको मिल जाएगा। आप बस बने रहो, है ना, अपना कॉन्फिडेंस लूज मत करो, लगे रहो लगे रहो, जो भी लास्ट तक लगा रहेगा उससे सब हो जाएगा, डोंट वरी। चलिए आर वन को क्रॉस चेक करते हैं। आपका कहना है थर्टी डिग्री, तो मैंने पहला इक्वेशन लगाया बेटा यहाँ पे, ठीक है। पहला इक्वेशन क्या कहता है, mu one sine I is equal to mu two sine R one, है ना। देखो बाहर का अगर कोई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन नहीं है तो बाय डिफॉल्ट वन होता है। अगर बाहर कुछ भी नहीं गिवन है तो हम क्या लेंगे, वन लेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन लिखा। साइन आई यानी कि साइन 45, बेटा साइन 45 कितना होता है बच्चों, वन अपॉन रूट टू होता है, is equal to mu two की वैल्यू कितनी गिवन है बच्चों, रूट टू गिवन है अंदर वाले की, है ना, रूट टू गिवन है, इंटू साइन आर वन कर दो। अब देखो ये रूट टू और रूट टू बहुत दिनों बाद एक दूसरे के साथ मिलेंगे और साथ में मिलकर दो हो जाएंगे, तो वन अपॉन टू बन गया, is equal to sine R one. और बताइए कब होता है साइन थीटा वन बाई टू, जब आर वन की वैल्यू हो जाए थर्टी डिग्री। तो बेटा congratulation to all of you, मचा दिया तुम लोगों ने, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, I am very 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 happy. चलिए आर वन आ गया। अब बताओ आर टू कैसे निकालोगे अगर आर वन आ चुका है तो? अभी तो बताया था ए इज इक्वल टू क्या होता है, R one plus R two, है ना। ए की वैल्यू कितनी गिवन है हमें, सेवेंटी फाइव, आर वन गिवन है थर्टी, तो आर टू कितना आ जाएगा, सब ट्रैक कर दो, seventy five minus thirty, R two की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, फोर्टी फाइव। अरे वाह, ये भी बहुत सारे बच्चे बता रहे थे और ये बिल्कुल सही आंसर है आपका, आर टू आ गया। डायग्राम कंप्लीट कर लें क्या एक बार, है ना। ये देखो ये डायग्राम कुछ ऐसे बनेगा, यहाँ पे अपना देखो बेटा नॉर्मल बन गया, ये अपना आर टू आ गया कितना फोर्टी फाइव, आर वन कितना आ गया थर्टी। अब क्या, अब क्या निकाल लेंगे हम लोग, ई निकाल लेंगे बेटा, है ना। ई यानी कि ये वाला एंगल, उसको निकालने के लिए स्नेल्स लॉ यूज करेंगे दूसरे सरफेस पे, ठीक है। तो आइए स्नेल्स लॉ यूज करते हैं बेटा दूसरे सरफेस पे। क्या लिखेंगे आप दूसरे सरफेस के लिए, mu two sine R two is equal to mu one sine E, क्योंकि ये तो फिर से म्यू वन बन गया है ना। तो लगाओ formula, mu two is root two, sine R two यानी कि साइन फोर्टी फाइव, आर टू की वैल्यू फोर्टी फाइव है, तो sine forty five is one upon root two, mu one कितना है बच्चों, वन इंटू साइन ई हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। रूट टू से root two cancel, sine E की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, साइन ई की वैल्यू आई थिंक आ जाएगी वन, वन आ रही है क्या, है ना, हाँ। तो साइन थीटा वन कब होता है, जब ई की वैल्यू हो जाती है बच्चों 90 डिग्री, ठीक है। ई की वैल्यू कितनी हो जाती है बेटा, 90 डिग्री हो जाती है, बढ़िया है सर, ठीक है। ई की वैल्यू 90 डिग्री आ गई, चलो ये एक और आंसर हो गया, सभी का 90 डिग्री आया था क्या। डेविएशन कितना बता रहे हैं आप लोग, 60 बता रहे हैं। चलिए डेविएशन भी चेक कर लेते हैं बेटा। तो डेविएशन होता है I plus E minus A. I कितना है बोलो 45, ई कितना है बेटा 90 और ए कितना है 70। तो इसको सॉल्व कर दो तो 45 प्लस 90 हो जाएगा 135, 60 आ रहा है क्या, अच्छा सेवेंटी फाइव है, तभी मैं बोलूँ मेरा आंसर क्यों नहीं आ रहा, तुम्हारा तो आ गया सिक्सटी, मतलब सेवेंटी फाइव है, मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया ए को, ए की वैल्यू ना बेटा सेवेंटी फाइव है, मैंने गलती से सेवेंटी रख दिया था, सेवेंटी फाइव है, हाँ अब आ जाएगा, अब आ जाएगा सिक्सटी। बताओ सच सच बताओ बेटा, इजी लगा प्रिज्म का इतना बड़ा क्वेश्चन आपने कर दिया, इजी लगा या नहीं लगा? This is simplification at its best. Sir ने आपको ये फील करा दिया कि भाई प्रिज्म में, नॉर्मल प्रिज्म में चार ही इक्वेशंस बन सकते हैं और कोई भी एग्जामिनर, भले ही कितना भी तोप एग्जामिनर हो, वो चार ही चीजें आपसे पूछ सकता है, चार ही चीजें पूछ सकता है, चार से ज्यादा कुछ नहीं पूछ सकता। अब या तो वो आर वन पूछ लेगा, या तो वो are to पूछ लेगा, या तो आपसे ई पूछ लेगा, या तो आपसे डेल्टा पूछ लेगा, और सर ने एक ही क्वेश्चन के अंदर चारों चीजें निकालना आपको सिखा दिया। ठीक है, यस एवरीवन, चलिए बहुत बढ़िया एवरीवन, बहुत बढ़िया गाइस। कल बच्चों सैटरडे है, है ना, कल शनिवार है, और कल सैटरडे को हम इस अमेजिंग सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं नीट वाया एनसीईआरटी, जहां पे एनसीईआरटी के थ्रू आपको नीट की तैयारी कराई जाएगी। ये उन बच्चों के लिए भी बहुत हेल्पफुल है ऑब्वियसली जो लोग बोर्ड्स का एग्जाम देने वाले हैं, यानी कि जो बच्चे 2021 में बोर्ड्स एग्जाम में अपीयर होंगे ट्वेल्थ के लिए। कल का हमने टॉपिक रखा है बेटा मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, क्योंकि इस टॉपिक में कई बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। वैसे नीट वाया एनसीईआरटी में सारे टॉपिक्स धीरे धीरे करा दिए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि फ्लो में हो रहा है कि पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, फिर करंट, फिर कैपेसिटर। मुझे जहां जहां पे लगता है ना कि आपको ज़्यादा परेशानी होगी एनसीईआरटी पढ़ने में, वो मैं पहले करवा रहा हूँ। मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म के बाद मैं आपको Ray optics करवाऊंगा बेटा एनसीईआरटी के थ्रू, जिससे आपका बहुत बढ़िया तैयारी हो जाएगी बेटा, है ना। एनसीईआरटी के थ्रू करवाएंगे Ray optics. Sir R two thirty होगा? नहीं बेटा, are to क्यों थर्टी होगा, आर वन थर्टी है ना। और फिर ये रिलेशन होता है A is equal to R one plus R two, तो यहां से निकालो, ए सेवेंटी है, ये थर्टी है, तो are to forty five होगा, तभी तो फोर्टी फाइव और थर्टी सेवेंटी फाइव होंगे, है ना। चलिए एवरीवन, तो बहुत बढ़िया, शनिवार को ये होने वाला है। और हाँ मैं आपको बता दूं, संडे को भी एक वन शॉट आ रहा है, संडे को भी नीट वाया एनसीईआरटी का वन शॉट आ रहा है, उसमें हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन करने वाले हैं। तैयारी नीट की और तैयारी जीत की हमारी तरफ से तो पूरी है बेटा, आप अपने बताओ, आपकी तैयारी है पूरी पूरी? हम तो कोई कसर नहीं छोड़ रहे, हम आपके क्विजेस भी ले रहे हैं, और कल क्विज भी है बेटा, इलेवन थर्टी को क्विज भी है। बाप रे, मैं इतनी सारी चीज़ें करवा रहा हूँ ना आपको कि मैं खुद भूल जाता हूँ कि मैं क्या क्या अमेजिंग सेशंस आपके लिए लेके आया हूँ, तो मुझे याद दिला दिया करो, ठीक है बेटा। कल इलेवन थर्टी ए एम को कोलिजन का क्विज है बेटा, कोलिजन का टेस्ट है आपका, कोलिजन और centre of mass. Please be prepared, सारे फॉर्मूले रिवाइज करके आ जाना, मचाते हैं यहाँ पे भी। और कल छः बजे हम लोग, सॉरी चार बजे हम लोग, फोर पी एम को बेटा हम लोग ये वन शॉट करने वाले हैं। दो घंटे का सेशन होगा कम से कम, दो घंटे का, और पूरा moving charges and magnetism using NCERT फिनिश कर दी जाएगी, ठीक है। यस एवरीवन, चलिए बहुत बढ़िया गाइस। तो जाते जाते यार सब्सक्राइब कर लो चैनल को, है ना, बेल आइकन दबा दो, और अगर वीडियो आपको पसंद आई है, अगर आपको कंसेप्ट्स क्लियर हुए हैं तो लाइक बटन दबाए बिना कोई भी बच्चा यहाँ से जाना नहीं चाहिए। लाइक कर दो सेशन को इस अमेजिंग टीम के लिए, and the team is working day and night for all of you बच्चों। अपने हमने इतनी मेहनत यहाँ पे करी है बच्चों की शायद इससे पहले नहीं करी थी इतनी ज़्यादा मेहनत, मतलब अपने आप को झोंक दिया है। जैसी सीरीज चाहिए सब कुछ आपको दे रहे हैं, जो भी चाहिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का नोट्स फिर से कोई बच्चा पूछ रहा है तो बेटा मैंने आपको बोला ना, एक बार कम्युनिटी पेज में जाओ, ठीक है। कम्युनिटी पेज में जाने के बाद पोस्ट सर्च करो, उसमें मेरा पूरा स्केड्यूल है स्पेशल क्लासेस का। स्पेशल क्लास जो मंडे वाली है ना बेटा, मंडे वाली स्पेशल क्लास में 11:30 को मैं आपको शॉर्ट नोट्स देने वाला हूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, और ये भी बताने वाला हूँ कि शॉर्ट नोट्स बनाते कैसे हैं विथ सैम्पल, ठीक है बेटा, है ना। चलिए बहुत बढ़िया एवरीवन। तो जाते जाते यार टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर लो हमारा, एंड सब्सक्रिप्शन के बारे में भी मैंने आपको बताया बच्चों। लिटरली अगर आपको परेशानी हो रही है बच्चों प्रिपरेशन में, तो टाइम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों, टाइम अपना वेस्ट मत करना। जितनी जल्दी हो सके सब्सक्रिप्शन ले लो। G G live is the code that you have to apply. Maximum discount आपको यहाँ पे मिल जाता है बच्चों। जी जी सर को आप लव ऑलरेडी करते हो, लाइव भी कर दो और मैक्सिमम डिस्काउंट ले जाओ, ठीक है। 34,650 and 50,400, these are the two prices for 1 year and 2 year. 6 months का भी ऑप्शन है बेटा, जो कि 25,200 रुपीज़ का है। ये उन बच्चों के लिए आइडियल है जो 2021 में आखिरी बार अपना NEET का एग्जाम देंगे। अगर आपको जरा भी गुंजाइश है कि आप 2022 में रीअपियर हो सकते हो, इसमें आप फिर भी थोड़ा अपना लक ट्राई करने के लिए दे रहे हो, तो definitely go for 2 year subscription, है ना, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और हाँ, अगर आपको प्लानिंग करने में प्रॉब्लम होती है, खुद से प्लान नहीं कर पा रहे हैं आप, then definitely go for iconic subscription. Iconic में आपको बच्चों 58,500 एंड 90,000 का कोर्स है, लेकिन यहाँ पे आपको पर्सनल कोच मिलते हैं जो आपको है ना उंगली पकड़ के चलना सिखाएंगे बिल्कुल कि कैसे कैसे क्या क्या करना है, कैसे प्लान्स करने हैं, एवरीथिंग। और यहाँ पे भी 6 मंथ्स का ऑप्शन है, 34,000 के आसपास का है वो। जी जी लाइफ कोड आप लगाएंगे तो ये भी आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ, ठीक है बच्चों। चलिए बाय बाय अभिलिप्सा। और अभिलिप्सा कॉन्फिडेंस लूज मत करो बेटा, है ना, बिल्कुल भी नहीं करना है। दिव्या, पायल, ऐश्वर्या, विनीत, हर्षिता, मधुमिता, शालू, अर्पिता, मोहम्मद आदिल, सिमरन, क्या बात है, doctor star, Chanchal, mister icon, Salim, okay, Aishwarya, Om Prasad, क्या बात है, शालू, चलिए चलिए, सोनाली, खुशबू, मिस्टीरियस उषा, मिस्टीरियस उषा, क्या बात है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में बेटा, है ना। Bye Vasundhara, Shiv, bye bye, bye bye everyone, bye Zeenat. चलो बच्चों, have a nice day, bye.